परमेश्वर के धन्यवाद। आज सुबह के समय फिर एक बार परमेश्वर के सन्निधि में एक साथ आने के लिए परमेश्वर एक अच्छा अवसर दिया, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। पिछले दिनों में हम लोग कलीसिया के बारे में, अ, कलीसिया के सदस्यों का कुछ, कुछ नामों के बारे में हम लोग याद करके आ रहे थे। हमारा मेन थीम है कलीसिया के बारे में। आज हम कलीसिया के जो सदस्य हैं उनका नाम जिसके बारे में हम लोग सोचे थे उसके बारे में हम लोग देखेंगे। पहले नाम के बारे में मैंने बोला था विश्वासियाँ। विश्वासी जो यीशु मसीह को अपने उद्धारकर्ता के रूप में विश्वास करते हैं और परमेश्वर के वचन के साथ चलते हैं, उनको विश्वासी कहा जाता है। दूसरी वाला प्रयोग बताया था मैं, चेले, डिसाइपल्स, नहीं तो जो यीशु मसीह के पीछे होकर चल रहे हैं, नहीं तो यीशु मसीह को, अ, क्या करते हैं, अपने अंदर लेकर घूम रहे हैं और लोग उनको देखकर पहचानते हैं कि ये यीशु मसीह के क्या हैं, चेले हैं। आज तीसरी वाली पद को हम लोग देखेंगे, अ, प्रेरितों का किताब नवा अध्याय उसका बत्तीसवां वचन, the book of Acts chapter nine verse thirty two. हम्म, देखा ना, उधर लिखा गया पवित्र लोगों, सेंट्स, होली सेंट्स, नहीं तो स्पष्ट थे हिंदी में बोलते तो संत, सेंट। वो है तीसरा पद जो कलीसिया के सदस्यों को उपयोग किया गया, लिखा गया है। क्या बताया गया फिर एक बार, परमेश्वर के लिए पवित्र ना, पवित्र लोगों, पवित्र लोगों, होली पीपल, पवित्र लोगों। इसलिए जो तीसरा प्रयोग है कलीसिया के सदस्य को, उनको क्या बोलते हैं, पवित्र लोगों। नहीं तो जो कि अपने जीवन पवित्र करके शुद्धिकरण पाके जीवन चला रहे हैं, उनको पवित्र लोगों के नाम से पुकारा दिया जाता है। वो है कलीसिया के सदस्य। कलीसिया के जो सदस्य हैं वो अपना जीवन पवित्रता के साथ चलवाना जरूरी है, नहीं तो वो कभी भी कलीसिया के क्या नहीं बन सकते, सदस्य नहीं बन सकते। इसलिए आज सुबह के समय मैं भी प्रोत्साहन करके बताने का कोशिश करने वाला एक ही चीज़ है, हमें कलीसिया का सदस्य बनना है तो हमारे अंदर पवित्रता की भरपूरी जरूरी है। अगर परि-, पवित्रता है ही नहीं तो हम कलीसिया के सदस्य बन ही नहीं सकते। हालेलुया। इसीलिए जो पवित्रता, जो पवित्र, पवित्र जो संत बोलते हैं, क्या उनको एक प्रत्येक उद्देश्य से लिए परमेश्वर के लिए अलग करा जाना, नहीं तो एक परफेक्ट काम के लिए पूरा करने के लिए उनको सेपरेट करके रखना, नहीं तो एक पवित्र झुंड, एक पवित्र कैटेगरी इस नाम से हम लोग देख सकते हैं। इसीलिए प्रेरितों का किताब में हम लोग देख सकते हैं कलीसिया के सदस्यों को संत के हिसाब से, नहीं तो पवित्र झुंड के हिसाब से बोला गया हम लोग देख सकते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे बाइबल में ये पवित्र झुंड के बारे में, नहीं तो संतों के बारे में, ये कलीसिया के जो मेंबर्स के बारे में क्या बताया गया है, उस चीज़ों के बारे में थोड़ा हम लोग देखेंगे। मत्ती लिखित सुसमाचार सत्ताईसवां अध्याय उसकी 52, मैथ्स, मैथ्यू चैप्टर 27 वर्स 52। यस, दे-, देखें ना, यहाँ पे बताया गया अनुभव में देख रहे हैं यीशु मसीह के क्रूसार्पण के समय, नहीं तो यीशु मसीह के क्रूसार्पण के समय अपना प्राण त्याग करते वक्त क्या हो गया, इस धरती में एक ऐसी परिस्थिति आई कि भूकंप आ गया। भूकंप आते ही क्या हुए, जो मरे हुए संत और भक्त लोग थे वो लोग सब क्या किए, कब्रों में से उठे। हेलो, मैं इसीलिए मैं आज सुबह के समय एक चीज़ मैं बोल सकता हूँ, अगर हम कलीसिया के जो अगर सहभागी हैं, मेंबर हैं, हम अपना जीवन पवित्र रीति से कलीसिया में योगदान करके चलते हैं, तो आज मैं भविष्यवाणी करके बोल सकता हूँ, अगर हम मर भी जाते हैं तो हमें एक पुनर्जीवन मिलने की अनुभव मिल सकती है। ये, ये, ये मत्ती लिखित सुसमाचार सत्ताईसवां अध्याय उसके 52 विवरण है, साख गवाही है कि मरे हुए जो भक्त लोग थे यीशु मसीह के मौत के समय की जो कब्र, अ, अ, मौत के समय भूमिकंप हुआ और जो संत लोग मिट्टी के अंदर दफे गए थे, नहीं तो मिट्टी के अंदर गाड़े गए थे, नहीं तो मिट्टी के अंदर मिटे गए, मिट गए थे, उनके अंदर एक क्या हुआ, एक नयापन, एक चलन। हेलो, मगर बाइबल कहती है वो क्या हुए, मरे हुए में से जी उठे। कब? तब नहीं। कब ये लोग जी उठे? यीशु मसीह जब मरे तब नहीं। यीशु मसीह जब कब्र से जी उठे उसके बाद ही ये लोग क्या हुए, कब्र में से जी उठकर बाहर निकले। क्यों? बाइबल कहती है मुर्दों में से पहला जीवित होने वाला व्यक्ति कौन होना चाहिए? यीशु मसीह होना चाहिए। First, first person should be, पहला व्यक्ति यीशु मसीह ही होना चाहिए। इसलिए यीशु मसीह का पुनर्, यीशु मसीह का मौत से उठने के बाद ही ये भक्त लोग क्या हुए, उठकर, आ, ये भक्त लोग क्या किए, अपने लोगों के साथ मिलने के लिए। फिर एक बार उसका 52 पढ़ते हैं। हाँ, उठ के बाद, उसके बाद देखे ना, किस, कौन जी उठने के बाद? यीशु मसीह जी उठने के बाद वो सब कब्र में से उठे और हाँ देखा ना, बहुत लोगों को क्या किए, गवाही दिए कि मरने के बाद भी अगर तुम भक्त हो, कलीसिया के सदस्य हो, कलीसिया में पवित्र बनकर जीवन यापन करते हो, तेरी पवित्रता की निशानी के हिसाब से तू मरने पर भी परमेश्वर के आवाज सुनते तू क्या होगा? पुनर्जीवित होगा, रूपांतरित होगा, तेरी एक बदलाव होगी। तू क्या होगा? तेरा जो शरीर है, शरीर में परिवर्तन आएगा, एक नया जीवन आएगा, एक नया स्वभाव आएगा, एक नयापन तेरे अंदर आएगा। उस चीज की विवरण परमेश्वर का क्या हुआ क्रूसार्पण के बाद, नहीं तो परमेश्वर का स्वर्गाहरण के, परमेश्वर के पुनरुत्थान के बाद क्या हुआ? बहुत सारे भक्त जी उठे। इसलिए मैं नियुक्त रीति से बोल, बोल सकता हूं, अगर तुम भक्त के समान जीवन यापन करते हो, कलीसिया के सदस्य के हिसाब से जीवन यापन करते हो, तू मर भी जाता है तो भी परमेश्वर तेरे को छोड़ते नहीं। तेरे जीवन को पुनरुत्थान करने के लिए परमेश्वर शक्ति और सामर्थ्य दे सकते हैं। वो है परमेश्वर की वचन की शक्ति, वो है कलीसिया की यो श्रेष्ठता, वो है आत्मिक बनने की, आत्मिकता में जीवन करने वालों की श्रेष्ठ योग्यता के हिसाब से बाइबल बोलती है। इसीलिए हमें यीशु मसीह को विश्वास करने का जरूरत क्या है जानते हो ना? अगर यीशु मसीह के विश्वास करते हैं तो हम कलीसिया के योग्यदान पा सकते हैं, हम पवित्र जीवन यापन कर सकते हैं। पवित्र जीवन यापन करने पर क्या हो सकती है? हमारा जीवन का जो भविष्य है वो सिक्योर बन सकता है। हेलो, यीशु मसीह के सिवाय कोई और इस दुनिया में क्या नहीं हुआ, मुर्दों में से जी उठा नहीं है, पुनरुत्थान हुआ नहीं है। बाइबल कहती है, ये जो 27वां अध्याय 52 में बताया गया ये वचन के हिसाब से, ये जो भक्त लोग थे, ये जो संत लोग थे, ये जो पवित्र लोग थे, ये लोग सब पुरातन नियम के व्यवस्था के हिसाब से चलने वाले, मात्र मगर अपने जीवन को पवित्रता के साथ कटवाने के कारण परमेश्वर उनको एक अवसर दिए फिर से जीवित होने के लिए, ताकि वो अपने भाई बंधुओं को, भाई बंधुओं के साथ मिलकर एक और बार उनके विश्वास को, एक और बार उनके पवित्रता को, एक और बार उनके आत्मिक जीवन को क्या करने के लिए, उत्तेजित करने के लिए परमेश्वर एक अवसर दिए। हेलो, उसके बाद इनका क्या हुआ? कुछ तो होना जरूरी है। उसके बाद ये, ये मुर्दों में से जी उठने के ये लोग क्या किए? फिर से ये लोग क्या हुए? मरे, फिर से वो लोग गाड़े गए और अभी पुनरुत्थान के लिए वेट कर रहे हैं।
हेलो, पुनरुत्थान के लिए वेट कर रहे हैं। इसलिए ये हमें एक चिन्ह है, ये हमारे लिए एक, एक ऑर्डर है कि हमारा भी भविष्य सिक्योर है। इसलिए यीशु मसीह में जो कोई विश्वास करता है, कलीसिया में जो कोई भी योग्यन पाता, योग्यवान पाता है, मैं एक चीज़ में गुरुत्व रीति से बोल सकता हूँ, मैं जिस परमेश्वर की सेवा करता हूँ, जिस परमेश्वर के बारे में मैं प्रचार कर रहा हूँ, वो परमेश्वर हमें हाथ नहीं छोड़ेंगे, हमारा शरीर को हाथ नहीं छोड़ेंगे, हमारा प्राण को हाथ नहीं छोड़ेंगे। उसके अंदर भी वापस जीवन दे के फिर से हमें स्वर्गीय तट पर पुनरुत्थानित करके ले जाएंगे। ये हमारा एक सच्चाई है, ये हमारे जीवन में ज, ज, घ, आ, होने वाली एक संभव सा चीज है। ये हमारा भरोसा है। इसी भरोसे के साथ हम जीवित हैं। इसी भरोसा हमें क्या कर सकता है, हमारा क-, परमेश्वर के साथ वाला जिंदगी काटने के लिए सहायकमंद हो सकती है। Praise the Lord. इसलिए यीशु मसीह को नियुक्त रीति से विश्वास करना जरूरी है। इसीलिए दुनिया के हर छोर पर लोगों को सुसमाचार बोलने की जरूरत क्या है, यीशु मसीह के बारे में बोलने की जरूरत क्या है, कलीसिया के बारे में बोलने की जरूरत क्या है, ताकि वो अपना फ्यूचर को सिक्योर कर सके, ताकि वो अपना अभी का जो जिंदगी भक्त के हिसाब से, कलीसिया के सदस्य के हिसाब से पवित्र बनकर, परफेक्ट बनकर, ए, अपने जीवन को शुद्धताई से जीवन को प्रस्तुत कर रखेंगे तो उनका शरीर, प्राण, आत्मा की क्या होगी, एक छुटकारा होगी। वो स्वर्गीय योग्यदान के लिए परमेश्वर प्रस्तुत करके रखे हैं। इसीलिए मत्ती लिखित सुसमाचार 27वां अध्याय गवाही के हिसाब से पेश करके बोल रहा है कि संत मुर्दों में से जी उठे और अपने लोगों से मिले, उनको प्रोत्साहन करके, उनको उत्तेजित कर करवा के रखे। आज भी ये वचन जब हम पढ़ते हैं, एक चीज मैं बोल सकता हूं, ये एक उत्तेजन की बात है। ये उत्तेजन की बात काहे के लिए? ताकि हमारा जीवन भी इसी तरीके से पुनरुत्थान होने के लिए तैयार हो रही है। उसीलिए हमें कलीसिया में योग्यदान पाना जरूरी है, हमें पवित्र जीवन काटना जरूरी है, हमारा जीवन परमेश्वर के वचन के हाथ हिसाब से सिक्योर करके रखना जरूरी है। हालेलुया। वो है संत, वो है परमेश्वर की पवित्र झुंड। हालेलुया। इसीलिए उनका नाम कलीसिया को जो सदस्य का नाम में एक नाम है क्या? संत, पवित्र झुंड, पवित्र लोग, कलीसिया का मेंबर्स का नाम है। फिर देखते हैं प्रेरितों का किताब नवा अध्याय तेरहवां वचन, the book of Acts chapter 9 verse 13। प्रेरितों का किताब नवा अध्याय उसका तेरहवां वचन। हाँ, देखो ना, पवित्र लोगों के पास विरुद्ध में बहुत प्रकार के विरुद्ध हो सकते हैं, ये बाइबल कहती है। इसमें कोई भी क्या नहीं है, क्लोज नहीं है। जितना भी प्रार्थना करो, जितना भी जो कुछ भी करो, मगर पवित्र झुंड, पवित्र लोगों के विरुद्ध में क्या आ सकती है? सताव आ सकती है। लोग उनके विरुद्ध हो सकते हैं। क्यों? हेलो, क्यों? क्यों ऐसे होने के कारण? आज हमें इस चीज को बहुत अच्छी तरीके से क्या करना चाहिए, जानना चाहिए। नहीं, अगर नहीं जानते हैं तो हम परमेश्वर के साथ वाली एक रिश्ता अच्छी तरीके से नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि सताव नहीं आएगी, सताव आएगी। वो एक कलीसिया का योगदान है। पवित्र लोग हैं तो नियुक्त रीति से क्या है, हमें अपवित्र करने के लिए बहुत प्रकार की सताव आ सकती है। मगर एक चीज बाइबल कहती है, सताव आने पर भी हमारा परमेश्वर हमें क्या करता है, उद्धारी देने वाला परमेश्वर, बचाने वाला परमेश्वर है। इसीलिए इधर लिखा गया परिस्थिति में प्रेरितों का किताब नौवीं अध्याय तेरहवां वचन में परमेश्वर ने क्या किया, सताव देने वाला व्यक्ति कौन था? पौलुस, जो कलीसिया को सताव देता था, जो आत्मिक लोगों को सताता था, जो आत्मिक लोगों को कैदी बनाकर, जो आत्मिक लोगों को क्या करा, बंदी बनाकर ले जाता था, उसको परमेश्वर ने क्या किए, आमना सामना होकर अरेस्ट किए। हेलो, किसने? परमेश्वर ने अरेस्ट किया। अरेस्ट करने के बाद किसको बुला, किसको बोल रहे हैं? अनन्या को बोल रहे हैं कि तुम उठो और जाओ। कहां? पौल के निकट जाओ, शाऊल के निकट जाओ। काय के लिए? ताकि उसको क्या कर सके, उसके जीवन में उद्धार की रास्ता दिखा सके, उसके जीवन पवित्रता के साथ चलवाने की क-, क्या कर सके, रूट दिखा सके, उसे कलीसिया के साथ योगदान दिलवा सके। इस मकसद के लिए परमेश्वर उसको क्या किए, अनन्या को भेजते वक्त अनन्या क्या बोल रहा है, परमेश्वर मैं उस व्यक्ति के बारे में बहुत कुछ सुना है, मैं उस व्यक्ति के बारे में बहुत जानकारी लिया है परमेश्वर, वो बहुत सारे भक्तों को, संतों को, पवित्र लोगों को क्या करता था, सताता था, बहुत सारे लोगों को मारता था, पीटता था, उसके निकट मैं क्यों जाऊं? तब परमेश्वर उसको क्या विवरण दिए जानते हो ना? परमेश्वर को उसको एक ही बात बोले, मैंने उसको क्या किया, अरेस्ट किया है, मैंने उसको पकड़ा है। इसीलिए मैं बोल सकता हूं विश्वास के साथ, भरोसे के साथ, एक चीज मैं दावा के साथ बोल सकता हूं, अगर सताव आती है संतों के विरुद्ध, पवित्र लोगों के विरुद्ध, एक चीज मैं बोल सकता हूं, परमेश्वर का हाथ लंबी सी हाथ है, शक्तियुक्त सी हाथ है, वो हाथ से परमेश्वर सताव देने वाले व्यक्तियों को पकड़ेंगे। कलीसिया की क्या बोलेंगे, कलीसिया की फाउंडेशन के हिसाब से लोगों को, ऐसे लोगों को परमेश्वर खड़ा करेंगे। ऐसा सामर्थ्य परमेश्वर है मेरा परमेश्वर।
इसीलिए पौलुस का, पौलुस को परमेश्वर अरेस्ट करने के बाद उसे परमेश्वर क्या किए, बहुत बदलाव ला दिए, उसके जीवन में परिवर्तन ला दिए। वो बहुत बदल ग-, बदल गए अपने जीवन में, परमेश्वर के वचन के हिसाब से अपने आप को केंद्रित करने लगा और वो भी अपने जीवन को पवित्र झुंड में, पवित्र लोगों की सहवास में, पवित्र लोगों की मिलाव में, कलीसिया के योगदान में, वो भी एक पवित्र झुंड बनने में, कलीसिया का एक मेंबर बनने में परमेश्वर को सहायता की है। वो है परमेश्वर की रास्ता। इसलिए एक चीज मैं गुरुत्व रीति से बोल सकता हूं, अगर पवित्र लोग मरते भी हैं तो परमेश्वर उनको निजी उठाते हैं। अगर पवित्र लोगों के विरुद्ध सताव आती भी है, जो सताव देता है उसको पकड़ने का फर्ज परमेश्वर का है। इसीलिए बाइबल कहती है हमारा कोई शत्रु है ही नहीं, मनुष्य हमारा शत्रु है नहीं, जो हमें सताते हैं वो हमारे शत्रु नहीं है। उनके विरुद्ध में जो काम करने वाले जो शैतानिक शक्तियां हैं वो हमारे विरुद्ध हैं। इसलिए हमें जो सताता है हम उसको रिटर्न मारते नहीं। जो हमें सताता है उसके विरुद्ध हम लोग केस नहीं करते। जो हमें सताता है उसके विरुद्ध में हम लोग कोर्ट के पीछे नहीं घूमते। क्यों? वो यीशु का मकसद है ही नहीं। बाइबल कहती है सताव के द्वारा ही परमेश्वर के राज्य में हम प्रवेश हो सकते हैं। हम कलीसिया के मेंबर हैं, हम पवित्र लोग हैं, तो हमारा पवित्रता दिखाई देने के लिए सताव आना जरूरी है। जब तक सताव नहीं आती हमारे अंदर की पवित्रता दिखाई नहीं देती। सताव क्यों आती है? ताकि तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ श्रेष्ठ चीजें हैं, वो चीज बाहर के लोग पसंद नहीं करते। अच्छे पेड़ों को क्यों मारते हैं? क्योंकि उसके अंदर अच्छा फल है जो उसको, जो, जो उसने कभी खाया नहीं है, जो उसने कभी देखा नहीं है, जो उसने कभी उगाया नहीं है, ऐसा अच्छा फल वहां पे दिखाई दिया। इसीलिए लोग क्या करते हैं, उस फल पाने के लिए पत्थर मारेंगे, डंडा मारेंगे, चोरी करेंगे, गद्दारी करेंगे, सब कुछ करेंगे। क्यों? ताकि उस फल को क्या कर सके, अनुभव कर सकते। इसीलिए मैं पवित्र आत्मा के पूर्णता के साथ एक भविष्यवाणी बोल रहा हूं। सताव कलीसिया के विरुद्ध में क्यों आता है जानते हो ना? तेरे सता कलीसिया के अंदर कुछ ना कुछ फल है जो कि लोग खाने की पसंद करते हैं, जो कि लोग चखने की कोशिश करते हैं, जो कि लोग पह-, पहचानने की रुचि लाने की पहचान करने चाहते हैं। इसीलिए मैं कह सकता हूं सताव आना जरूरी है, तब तक कि हमारे अंदर की जो अच्छीपन है, हमारे अंदर की जो श्रेष्ठता है वो बाहर निकल सकती है। सताव से भागना नहीं, सताव के साथ हमें कलीसिया में योग्यदान पाना है। सताव के साथ हमारा पवित्रता को हमें क्या करना चाहिए, सिक्योर करके रखना चाहिए। वो ही है एक भक्त का जीवन का गुरुत्व। हेलो, थैंक यू jesus. इसलिए मेरे बोलने का मतलब, सताव लोगों को आएगा, कलीसिया को आएगा, पवित्र लोगों को आएगा। अब प्रेरितों का किताब 26 का 9-10, प्रेरितों का किताब 26वां अध्याय 9-10, यहां पे पौलुस अग्रिप्पा राजा को क्या अपना गवाही बोल रहा है, देखो। हाँ, हाँ, फिर, फिर देखो ये कौन बोल रहा है? पौलुस बोल रहा है। इसका पुराना जीवन का जो चरित्र था वो, वो वर्णन करता है। हेलो, उसका पुराना जीवन का चरित्र। अगर तू पवित्र लोगों, पवित्र लोग है, पवित्र झुंड में है, कलीसिया के योगदान में है, तेरा पुराना जीवन तेरे को याद रहेगा। Never you will forget your old life. तू अपनी पुरानी जिंदगी कभी भूलेगा नहीं। क्यों? वो तेरा गवाही है। बहुत सारे लोगों को बोलते हैं कलीसिया में कि गवाही बोलो, बोलने से बोलते हैं हमको गवाही है ही नहीं pastor जी, गवाही है ही नहीं, बोलने के लिए नहीं है। उसका अर्थ क्या है? वो अपने पुराने जीवन को भूल चुके हैं। वो अपने पुराने जीवन को क्या कर दिए? भूल गए। मगर पौलुस यहां क्या कर रहा है? अपना पुराना जीवन को गवाही के हिसाब से पेश कर रहा है। क्योंकि एक जमाने में मैं ऐसा व्यक्ति था कि कलीसिया के विरुद्ध, पवित्र लोगों के विरुद्ध, उनको कैदी बनाकर उनको, उनको उनके ऊपर अधिकार वश करने की कोशिश किया। मगर क्या हुआ? ये अधिकार उसको किसने दिया? उस, उस दिनों के राजाओं, महाव्यक्तियों, श्रेष्ठ पुरुषों, नहीं तो फरीसियां, सदूकियां, महायाजकें, वो लोग सब उसको ये अधिकार दिए। क्यों? ताकि कलीसिया को तोड़ डाले, कलीसिया को क्या कहते हैं, निचोड़ डाले, पवित्र लोगों को मार डाले। मगर परमेश्वर ने क्या किया? पौलुस को पकड़ा। हेलो, अगर तू कलीसिया की सदस्य है, अगर तू पवित्र झुंड का है, पवित्र झुंड में योगदान पाया हुआ एक व्यक्ति है, अगर तू संत है, तू अपना पुराना जिंदगी कभी भूलना नहीं चाहिए। वो तुझे क्या करना चाहिए? याद दिलाने चाहिए। इसलिए ना दाऊद अपने जीवन में व्यभिचार करने के बाद उस व्यभिचार के बारे में परमेश्वर के द्वारा प्रवक-, भविष्यद्वक्ता के द्वारा, नाथान के द्वारा भविष्यवाणी बोलने के बाद उसने क्या की? राजा की कुर्सी से उसने नीचे उतरा, उपवास किया, अपने जीवन को शुद्धिकरण में लाया। शुद्धिकरण लाने के बाद उसने क्या किया जानते हो ना? एक भजन संहिता भी लिखा।
किस चीज के बारे में? बतशेबा के साथ व्यभिचार के बारे में भजन संहिता लिखा। हेलो, क्यों क्यों ऐसा लिखा? बहुत सारे लोग बोलते हैं क्यों तुम्हारे ये बाइबल में व्यभिचार के बारे में ये सब कुछ क्यों लिखा है? अरे लिखा क्यों है? ताकि तू उसमें ना पड़े, ताकि तू तेरी पवित्रता को नाश ना करे, ताकि तू कलीसिया के योग्यदान से तू अलग ना हो, नहीं तो तेरे अंदर की जो परफेक्टनेस है वो निकल ना जाए, तेरी अंदर की जो श्रेष्ठता है, परमेश्वर के राज्य की जो योग्यदान है वो मिट ना जाए। इसीलिए तेरे को अलग बनाने के लिए उन चीज़ों के बारे में गुरुत्व दे के बताया गया है। इसलिए एक चीज़ हमें मालूम करना चाहिए, हमारा जो पुराना जीवन है, थोड़ा धनी हो जाते हैं तो पुराना लाइफस्टाइल पूरा भूल जाते हैं, हाँ या ना? थोड़ा आशीष बढ़ गया तो पुरानी जिंदगी कभी याद ही नहीं आएगी। ऐसा ही है ना लोगों का जीवन में बदलाव। थोड़ा एक मर्सिडीज बेंज कर दी, खरीद दिया तो एम्बेसडर में वो नहीं चलेगा, एम्बेसडर में कभी बैठेगा नहीं। एक लैम्बोर्गिनी खरीद दिया, नहीं तो एक रोल्स रॉयस खरीद दिया तो मारुति 800 में नहीं बैठेगा। ऐसा उसका है विचार है कि उसका जन्म लैम्बोर्गिनी के अंदर ही हुआ, उसका जन्म वो रोल्स रॉयस के अंदर ही हुआ, वो नहीं है। हेलो कलीसिया के सदस्य, तुझे परमेश्वर आशीष कर सकते हैं, तुझे परमेश्वर बड़ा कर सकते हैं, तुझे परमेश्वर राजा की पदवी दे सकते हैं, तुझे परमेश्वर धनी व्यक्ति कर सकते हैं, मगर एक चीज तू याद मत भूलना नहीं, याद रख तेरा पिछला एक जिंदगी था वो कैसा था, तुझे वो याद रखना जरूरी है, वो तेरी गवाही है। वो बोलने के लिए क्यों तू लज्जित होता है? वो कलीसिया के सदस्य क्या करना चाहिए? तेरा फ-, तेरा, तुम्हारी जो पुरानी लाइफस्टाइल थी उसको गवाही के हिसाब से लोगों को पेश करके बताओ। इसी चीज ने किसने किया? पौलुस ने। किसके सामने? एक बड़े राजा के सामने। वो राजा के नाम क्या बताया गया है? अग्रिप्पा, आई थिंक सो, है ना? अग्रिप्पा, उस राजा का नाम बताया गया है अग्रिप्पा। Praise the Lord. इसीलिए वो अ-, अग्रिप्पा राजा को गवाही बोलने के बाद उसका 28वां वचन थोड़ा पढ़ते हैं, 27वां और 28वां, 27, 28, वही 26 के। हम्म, देखा ना, गवाही बोलकर उस व्यक्ति को क्या करने की कोशिश करवाया, मसीह बनवाने के लिए प्र-, तैयार करते हिसाब से किया, मगर वो राजा माना नहीं, वो दूसरी बात है। हेलो, तुझे परमेश्वर गवाही काहे के लिए दिए? तुझे परमेश्वर पवित्र लोगों के झुंड में क्यों मिलवाए? तुझे कलीसिया के अंदर योगदान क्यों दिए? तेरा नामीकरण कलीसिया के साथ क्यों किया गया? ताकि तू क्या कर सके, बहुत सारे लोगों को मसीह में ला सके। हेलो, परमेश्वर तेरे को आशीष दिए क्यों? ताकि लोगों को तू मसीह में ला सके। परमेश्वर तेरे को धन दिए क्यों? तेरा, ताकि तू लोगों को मसीह में ला सके। परमेश्वर तेरे को सब कुछ दिए क्यों? ताकि तेरी पूरा, पुरानी जो जिंदगी है वो तेरी गवाही बनना चाहिए। आज की स्थिति का परिवर्तन उस दिन की गवाही होनी चाहिए। हेलो, प्रेज यू लॉर्ड। इसलिए पौलुस कहता था कि मैं पवित्र लोगों के विरुद्ध था, आज मैं उसी पवित्र लोगों के क्या हूं, पक्ष में हूं। क्यों? यीशु मसीह ने मुझे पकड़ा। मेरी पुरानी जिंदगी को यीशु मसीह ने क्या किया, एक एनकाउंटर दिया, एनकाउंटर किया। एनकाउंटर मतलब क्या? पुलिस और चोर आमना सामना भेंट होना। हो तो पुलिस मारना है, नहीं तो चोर मारना है। चोर मर गया तो एनकाउंटर, पुलिस मर गया तो फिर से कभी एनकाउंटर होगा। हेलो, इसलिए पौलुस कहता है मैं गवाही हूं। क्यों? पवित्र लोगों को मारने पीटने सताने के लिए घूमने, मगर आज मैं उसी पवित्र लोगों के झुंड में हूं, क्योंकि मुझे एक एनकाउंटर हुआ। किसके साथ? यीशु मसीह के साथ। कलीसिया के जो श्रेष्ठ, जो मस्तक है, जो सर है, उसके साथ मेरा एनकाउंटर हुआ। उस एनकाउंटर ने मेरी जीवन को परिवर्तन कर दी, मेरा सोच विचार बदल दिया, मेरी जीवन चरित्र बदल दिया, मेरा जो स-, मेरी जो, जो कुछ भी थी सब कुछ बदल दिया। मैं आज उद्धारी पाया, पवित्र व्यक्तियों के बीच में मैं भी आ गया, वो मेरा जीवन का गवाही बन गया। Praise you jesus. संत बनना छोटी सी बात नहीं है। संत बनने पर बहुत सारी चीजों को हमें गुरुत्व रखना जरूरी है। परफेक्ट बनना चाहिए। अगर एक इनपरफेक्ट जिंदगी है ही नहीं तो परफेक्ट कैसे बनेंगे? सबका सोच विचार यह है कि एक बार यीशु मसीह को ग्रहण किए तो इंपरफेक्ट की जिंदगी याद मत करो, भूल जाओ। नो, भूलना नहीं, याद रखना है, वो तेरा गवाही है। और डायलॉग मारते हैं मेरे को गवाही नहीं। अरे जब तेरे को परमेश्वर गवाही दिए हैं, उस गवाही के बारे में सोच और बोलने की शुरुआत कर।
एक जमाने में मैं कैदी था, एक जमाने में मैं चोर था, एक जमाने में मैं व्यभिचारी था, एक जमाने में मैं क्या नरहंतक था, आदमियों को मारता था। आज मेरे अंदर पवित्र यीशु मसीह आने पर, मैं यीशु मसीह को विश्वास करने पर परिवर्तन आ गया। आज जो कुछ भी है उस परमेश्वर की कृपा दान है। वो परमेश्वर के बिना मैं कुछ है ही नहीं हूँ। आज कुछ भी है, जो कुछ भी है सब कुछ परमेश्वर का है। जो परमेश्वर का है वो सब कुछ परमेश्वर का ही है। मेरा है ही बोलकर मैं नहीं बोल सकता, ये मेरा गवाही है। हेलो, कलीसिया का नामीकरण पवित्र लोग करके कहा गया है, मगर अपना पुराना जिंदगी मत भूलो यार। हालेलुया। तुम्हें उद्धारी के रास्ते में लाने के लिए कितने लोगों का प्रार्थना विनती आंसू गिरे हैं। पौलुस को बदलाने के लिए, पौलुस को परमेश्वर एनकाउंटर देने के लिए कितना लोगों का आंसू नीचे गिरा, कितना लोगों का खून गिरा। किनके? कलीसिया के मेंबर्स के। हेलो, कलीसिया के सदस्य के खून गिरे, कितने मरे। जब तक एक बीज मरता नहीं, मिट्टी में दफा नहीं जाता, तब तक वो उगेगा नहीं। इसीलिए हमारा पुराना जीवन याद रखना है। बोलने की मकसद क्या है जानते हो ना? कितनों की प्रार्थना, कितनों की आंसू, कितनों की खून गिरने पर ही हमें पवित्र लोगों में योगदान मिला। Don't forget your past life. कभी भी अपनी पुरानी जिंदगी को भूलो मत। दोहरा दोहरा के बोलो गवाही के हिसाब से। ऐसा करोगे तो तुम्हारे अंदर गर्व, अहंकार नहीं बढ़ेगी। परमेश्वर से बड़ा होने वाली चिंता नहीं होगी। बाइबल से विरुद्ध जाने वाली परिस्थितियां नहीं आएगी। हालेलुया। इसलिए उधर प्रयोग किया गया पद क्या है? पवित्र लोग। अब रेवलेशन के पुस्तक चौदहवीं अध्याय बारहवां वचन, the book of Revelation 14 chapter 12। यहां पे संतों के बारे में बहुत गुरुत्व रीति से एक चीज बताया गया। देखें, हेलो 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 हेलो, पवित्र लोगों का धीरज। पवित्र लोगों को क्या चाहिए?
हेलो, धीरज, पेशेंस। हालेलुया। पवित्र लोगों को पेशेंस चाहिए, पेशेंस, धीरज है क्या आज? धीरज बहुत जरूरी है, धीरज, पेशेंस। पवित्र लोगों में धीरज बहुत जरूरी है। क्यों? जैसा एक, अ, क्या बोलते हैं, जमीन में काम करने वाला एक फार्मर, फार्मर को हिंदी में क्या बोलते हैं? खेती करने वाला। खेती करने वाला कितना पेशेंस, कितना धीरज रखता है। उसको कभी मालूम नहीं है बारिश कब गिरेगा, कौन सा समय, किस दिन, किस महीने। इतना मालूम है कि ये महीने से ये महीना तक, मई से लेकर जुलाई तक, नहीं तो अगस्त तक बारिश गिरेगी, उतना उसको मालूम है। मगर कब, कहां, कैसे पता नहीं, नो आइडिया। उसका धीरज देखो, बारिश ना गिरने पर ही वो क्या करता है, अपनी जमीन को प्रस्तुत कर रखा है ताकि बारिश गिरते ही कुछ ना कुछ उगाने की कोशिश। मछली पकड़ने वालों को देखो, मछली पकड़ने वालों को देखो, उनका धीरज क्या है, कहां मछली मिलेगी, कैसे मिलेगी, कुछ पता नहीं। समुंदर की गहराइयों में अपने जान को देकर, जोखिम में डालकर निकल जाते हैं। काय के लिए? मछली पकड़ने के लिए। बहुत सारे लोगों की मौत भी हो सकती है, मगर धीरज के साथ, पेशेंस के साथ क्या करते हैं, वापस मछली पकड़ के ही वापस आते हैं। नहीं तो यीशु मसीह के जो चेले रात भर पूरा मछली पकड़ने पर कुछ भी नहीं मिला, तो भी वो अपना धीरज खोए नहीं। लो, अपने धीरज खोए नहीं। उन्होंने क्या किया, चेलों ने क्या किया, रात भर मछली पकड़ने के बाद कुछ नहीं मिला। कुछ ना मिलने पर वो लोग क्या किए, जाल ले आए, नेट ले आए, धोना शुरू किए। क्यों? क्योंकि उसके अंदर मैल ज्यादा घुस गई है, पत्थर है, अजरूरत वाली चीजें, शुद्धिकरण कर दिया। किसका? जाल का। हेलो, जब तू अपने जीवन को शुद्धिकरण में ला सकता है तभी परमेश्वर का आवाज सु-, सुन सकता है। समझे नहीं? तब तक पौलुस, तब तक प-, चेले पेशेंस के साथ, धीरज के साथ रात भर काम किए, कुछ नहीं मिला, कुछ वेस्ट ही मिला। मगर वो लोग खड़े हो गए उस वेस्ट को धोने के लिए, शुद्धिकरण करने के लिए। नेट शुद्धिकरण हो गया, तुरंत यीशु मसीह ने आवाज दिया, बोला मैं जहां बोलता हूं वहां डाल के देखो, मिलेगी मछली।
धीरज के साथ पवित्र लोग अगर तैयार बने खड़े रहेंगे तो परमेश्वर क्या कर सकते हैं? तुमसे बात कर सकते हैं। परमेश्वर तुमको उत्साहन दे सकते हैं। परमेश्वर तुमको क्या कर सकते हैं? आगे जाने की रास्ता दिखा सकते हैं। इसलिए इधर बताया गया चौदह का पंद्रह में बारहवां वचन में बताया गया क्या चाहिए भक्तों को, क्या चाहिए? धीरज। एक बार पढ़ते हैं बारहवां वचन। हेलो, परमेश्वर की आज्ञाओं को मानकर यीशु में विश्वास, परमेश्वर की आज्ञा मानकर यीशु में विश्वास, परमेश्वर की आज्ञा पुरातन नियम, विश्वास नया नियम। हेलो, हमें नया और पुराना दोनों नियम चाहिए। ऐसा नहीं है कि पुराना फेंक दो नया ही पकड़ो, नो, नए के साथ पुरानों को भी पढ़ो। धीरज की जरूरत है, धीरज। ये जो प-, प्र-, प्रकाशित वाक्य रेवलेशन जो 14, वो इसराइलियों के बारे में बताया गया है। नहीं तो इस दुनिया में 7 साल की जो क्या बोलते हैं प्रोसिक्यूशन, ट्रिब्युलेशन, क्लेश, क्लेश के समय एक झुंड, हेलो, एक झुंड इसराइलियों में से एक झुंड परमेश्वर पर विश्वास करके यीशु मसीह पर, ए, सॉरी, परमेश्वर के, परमेश्वर की व्यवस्था पर, परमेश्वर की व्यवस्था को पकड़कर यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करके अपने आप को प्रस्तुत करके धीरज से रुके। सताव उनको कुछ कर नहीं पाया। सताव हो सकता था उनके जान ले सकते थे, क्योंकि तब किसकी अधिकार होता था 7 साल की क्लेश में? हाँ, anti Christ, anti Christ, against Christ, Christ विरोधी, उनका राजत्व प्रभुत्व के जमाने में भी लोग धीरज के साथ व्यवस्था को हार्ट में रखकर, विश्वास को दिल के अंदर सीमा के पकड़कर परमेश्वर के लिए म-, मरने तक तैयार हुए। हेलो, हेलो, इस्राएली लोग यीशु मसीह को उतना ग-, गहरी तरीके से विश्वास नहीं करते, मगर इधर लिखा गया वो लोग पुराने नियम को, व्यवस्था को पकड़ के, परमेश्वर की व्यवस्था को पकड़ के यीशु मसीह को ग्रहण किया। इसीलिए ये उनका जीवन में इतना सताव आने पर भी, ट्रिबुलेशन आने पर भी परमेश्वर को छोड़े नहीं। Praise Lord, hallelujah.
यह है एक पवित्र लोगों का अनुग्रह था, पवित्र लोगों का जीवन की चरित्र, पवित्र लोगों का जीवन का रहस्य। वो लोग धीरज रहेंगे। सताव बढ़ने पर केस के पीछे नहीं घूमते, सताव बढ़ने पर लोगों को मारने पीटने के पीछे नहीं घूमते, सताव बढ़ते पर क्या घुटनों पर बैठना शुरू करते हैं, प्रार्थना विनती करना शुरू करते हैं, आँसू देना शुरू करते हैं, हतसाक्षी बनने के लिए शुरू तैयार बनते हैं। हेलो, आज की कलीसिया की क्या हो गई? सताव आने पर पुलिस स्टेशन की याद। हेलो, सताव आने पर कोर्टों के पीछे घूमना, व्हाट इज दिस नॉनसेंस? क्या ये कर रहे हो? बाइबल कहती है अपने घुटने पर आओ, बी पेशेंट, धीरज रखो। परमेश्वर का, परमेश्वर इज अंडर कंट्रोल, परमेश्वर कंट्रोल पे है, वो सब कुछ कर सकते हैं। केरला में हुआ एक, एक गवाही मैं बोलना चाहता हूं। एक pastor साहब बाइबल कॉलेज के खत्म होने पर पवित्र आत्मा के नियोग के हिसाब से परमेश्वर ने उसको कहा एक जगह में जाओ, वहां पे जाकर सेवकाई शुरू करो। तो ये व्यक्ति बहुत इच्छा के साथ क्या किया, उस जगह को गया, एक छोटी सी जमीन खरीदी। खरीदने के बाद उसने क्या किया, एक छोटा सा झोपड़ी बनाया और प्रार्थना आराधना शुरू किया। हेलो, छोटी सी झोपड़ी बनाया, प्रार्थना आराधना शुरू किया और उस गाँव में बहुत सारे लोग परिवर्तन होकर कलीसिया के अंदर आना शुरू किए। ऐसे बहुत अच्छी तरीके से आराधना चल रही थी। एक दिन क्या हुआ जानते हो ना, उस गाँव के विरोधी एक रविवार के दिन कलीसिया के सदस्य सब मिलकर आराधना में बैठकर अच्छी तरीके से आराधना कर रहे हैं। उस समय उस, उस देश का, उस गाँव का जो मुखिया लोग मिलकर क्या किए, इस कलीसिया के लोगों के विरुद्ध आ गए, आकर कलीसिया के अंदर आकर घुसकर सबको पीटे, पादरी साहब को भी पीटे। और क्या किया, जो, जो प्रभु भोज वहाँ पे रखा था उसको उसने क्या कर दिया, फेंक दिया, कुचल दिया, लात, अ, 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 पाँव से कुचल कर इधर उधर फेंक कर सबको मार दिया। बुरी तरीके से pastor जी और विश्वासियों को पीटा। पीटने पर कितने विश्वासी तो भाग गए, मगर चंद विश्वासी लोग रुके। pastor जी उस दर्द के समय में भी, उस वेदना जब परिस्थिति में भी कुछ उसको बोला नहीं। वो आदमी लोग आए, बुरी तरीके से पीटे और निकल गए। निकलने के बाद गाँव लोगों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया, पुलिस आया। पुलिस आने के बाद इस pastor जी को और विश्वासी लोगों को हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल लेने के बाद पुलिस ने पूछा, साहब जी, pastor जी, क्या हुआ?
pastor ने जी बोला नहीं कुछ नहीं, यहाँ पे ऐसे ही थोड़ा ये हुआ, प्रॉब्लम हुआ, नो प्रॉब्लम, हम सब सॉल्व हो चुका है, नो प्रॉब्लम, कोई इश्यू नहीं है। तो pastor जी बोले नहीं, एक बार आप अपने मुंह से बोलिए किसने ये काम किया, उसको मैं जेल के, जेल के अंदर मैं क्या करूंगा, अरेस्ट करके रखने की सब हिस्सा मेरे हाथ में है। तब pastor जी ने क्या जवाब दिया जानते हो ना, मैंने अपना केस जहां देना है वहां दे के रखा है, तो उसका जो कुछ भी जजमेंट है वहां से आ गया है, मैं इसीलिए किसी और कोर्ट में दे नहीं सकता। फिर से वो, वो पुलिस ने बोला, डीएसपी साहब ने बोला, अरे pastor साहब मेरी बात तो सुनो, एक केस तो लिख के दो, मैं उसको मैं एक जीवन, जीवन पूरी तरीके से जेल में उसको मैं रख सकता हूं, एक केस तो दो। pastor जी बोले no, I don't have any case, my case is before Jesus. मेरा जो केस है मैं परमेश्वर के सामने पेश रखा हूं, धीरज के साथ कहा। हेलो, मगर भी pastor जी वहां से भागे नहीं, अच्छी तरीके से अपना बॉडी को धीरज के साथ फिर से आरोग्यवान बन के वापस आए, प्रार्थना आराधना शुरू की, बंद नहीं किया, परमेश्वर को महिमा करना बंद नहीं किया। मगर क्या हुआ जानते हैं ना, जो लोग विरोधी कर रहे थे उनके घर में क्या हुआ जानते हैं ना, वो लोग सब मिलकर एक, एक खाना तैयार किए थे, फैमिली सब मिलकर। हेलो, उस दिन क्या हुआ जानते हो ना, ऐसा हुआ कि वहां के जो सर्किट सिस्टम में कुछ गड़ाबी गड़बड़ी हो गई, तुरंत क्या हो गया ना, वहां का सर्किट सिस्टम फट गया और जो मुखिया था उसका हाथ उस सर्किट सिस्टम में कट गया और जितने लोग उधर सताने के लिए आए थे उनमें से चंद लोगों का मौत भी हो गया। तब पुलिस वहां पे आई, पूछी क्या हुआ, सर्किट सिस्टम में खराबी हो गया, ऐसा हो गया। और देखा तो जिसने सताव दिया था वो व्यक्ति वहां पे पड़ा है, गिड़गिड़ा रहा है, मुझे थोड़ा हॉस्पिटल ले जाओ। तब वो पुलिस ने क्या कहा, अब मुझे पता चला ये pastor जी जिसको केस दिया है वो केस कैसे भी डील करते हैं, मुझे नहीं मालूम था वो कौन सा कोर्ट है, अभी मुझे पहचान आ रहा है, वो कोर्ट सच्चा परमेश्वर का कोर्ट है। उस परमेश्वर के सामने केस जाता है तो लोगों को छोड़ता नहीं, उसका, उसका धीरज को देखकर लोग, लोगों को परमेश्वर क्या कर सकते हैं, वापस परमेश्वर को याद दिलाने के जैसे, परमेश्वर को याद करने की हिस्सा के जैसे मुंह में बोलती ला सकते हैं। तब वो आदमी क्या बोला जानते हैं ना, दया करके परमेश्वर के नाम पे मुझे थोड़ा हॉस्पिटल ले जाओ।
पुलिस बोलता है अब मुझे पता चला ये pastor जी किसको केस दिए, वो अच्छी तरीके से केसों को डील करने वाला है। इसलिए मैं ब-, नियुक्त रीति से बोल सकता, हमारा केस इस लॉ सिस्टम के साथ नहीं, परमेश्वर के निकट भेजो, धीरज के साथ रुको। वो है, वो है कलीसिया की मेंबर की पहचान, पवित्र लोगों का निशानी। हालेलुया। महाक्लेश के दौरान अगर इस्राएली अगर परमेश्वर के लिए सब क्लेश सहे, हम क्यों नहीं? क्यों कोर्ट के चक्कर काट रहे हो? क्यों पुलिस स्टेशन के चक्कर काट रहे हो? छोड़ो, घुटने पर आओ। बी पेशेंट मैन, धीरज बनो, धीरज के सदस्य बनो। ओ jesus, हालेलुया। यीशु मसीह के नाम में हमारे अंदर धीरज बढ़ना चाहिए। परमेश्वर हमें धीरज सिखाइए। परमेश्वर हम धीरज के साथ पवित्र कलीसिया के योग्यदान बनने के लिए हमें सिखाइए। वही चीज प्रकाशित वाक्य चौदहवीं अध्याय बारहवीं वचन में कहा गया, इस्राएलिया धीरज के साथ रुके, हमें भी धीरज के साथ रुकना चाहिए। वो हमारा लाइफस्टाइल बनना चाहिए। हेलो हिंदू भाई बहन, वो लोग क्या करते हैं, सुबह के समय उठते ही नहाकर पूजा विधि करते हैं, वो उनका लाइफस्टाइल है। मुस्लिम भाई बहनें दिन में तीन बार नमाज करते हैं, वो उनका लाइफस्टाइल है। हम कलीसिया हैं, हम पवित्र झुंड है, हमारा लाइफस्टाइल क्या होना चाहिए? धीरज के साथ परमेश्वर के ऊपर आश्रय रखकर, परमेश्वर के वचनों को मानकर, यीशु मसीह के ऊपर विश्वास रखे, ओबेइंग हिम फुल्ली, पूरी तरीके से उसको क्या करना चाहिए? विश्वास करना, परमेश्वर के साथ रिश्ता कायम रखना, वो हमारा लाइफस्टाइल बनना चाहिए। हेलो, उड़ीसा में जो परमेश्वर के दास जो लेप्रसी रोगियों के बीच में सेवकाई करके उनके दो बेटों को, तिमोथी और उसका दूसरा बेटे का नाम John, I think so, Graham Staines, रात के समय वो लोग अपने वैगन में, गाड़ी में सो रहे थे। विरोधियाँ आकर उसको क्या कर दिया, जलाकर राख बना दिया। तभी भी ग्लाडिस को बोलने की एक ही आवाज, I don't have any case against this man, मुझे ये मनुष्य के विरुद्ध में कोई केस है ही नहीं। बस उसने केस, केस के समय उसको बहुत रिक्वेस्ट करने पर उसने कोर्ट पर आया। कोर्ट पर आकर जज साहब ने पूछा इसको क्या करना चाहिए। तब उसने बोला क्या जानते हो ना, परमेश्वर जैसे माफी किए वैसे मैं उसको माफ कर रहा हूँ। हेलो, आज लोग उसको मूवी बना दिए, अच्छी बात है, उसमें गंदगी कुछ है ही नहीं, मगर उसमें चीज है वाली चीज क्या है? धीरज, patience to forgive, patience to represent the case before God. अरे धीरज रखो परमेश्वर के निकट केस देने के लिए, प्रार्थना के द्वारा, विनती के द्वारा, घुटनों के द्वारा, आंसुओं के द्वारा रिप्रेजेंट योर केस। जो तलवार के साथ युद्ध करेगा उसी तलवार उसी व्यक्ति को मारेगा, जो केस के साथ युद्ध करेगा उसी केस उसी को फंसाएगा। वो बिब्लिकल सिस्टम है ही नहीं। It's not biblical system. Biblical system घुटना है, आँसू है। हेलो, ये पवित्र लोगों का निशानी है। Be mature and healthy, mature बनो, हेल्दी बनो, विश्वास में बढ़ो। बी पेशेंट मैन, धीरज रखो, अपनी पवित्रता को धीरज के साथ रखो। हालेलुया। कहाँ गई हमारी पेशेंस? क्यों हम इंपेशेंट बन रहे हैं? क्यों क्यों क्यों? परमेश्वर के वचन की परीक्षा लो। कलीसिया की जो सदस्यों का एक नाम है पवित्र लोग, उनके अंदर धीरज जरूरी है। धीरज जब तक नहीं होता असलियत उनके अंदर से बाहर निकलेगी ही नहीं। इसीलिए रात भर चेले परिश्रम करने के बाद उनका धीरज उनके अंदर था, इसीलिए उन, उन्होंने क्या किया, अपने जालों को धोया, साफ सुथरा करके रखा, ताकि अगली दिन एक बड़ी पकड़ उनके हाथ में आ सकती है, बड़ी मछलियाँ उनके जाल में फंस सकते हैं। वो अपने जीवन को क्या किए, अपनी चीजों को क्या किए, धीरज के साथ धोना शुरू किए। धी-, उनकी धीरजता को देखकर परमेश्वर चुप नहीं बैठ पाए। तेरा पेशेंस परेश-, परमेश्वर की निशब्दता को क्या कर सकता है, बोलती के हिसाब से बदल सकता है। खता भाषा खमासी। तेरी धीरजता, तेरी पेशेंस परमेश्वर की निशब्दता को क्या कर सकता है, आवाज में बदल सकता है। It can be a great voice, it is a voice of deliverance. उद्धारी की एक शब्द बनेगी। तेरा काम परमेश्वर को चुप बैठाना नहीं। Don't make our God to shut his mouth. परमेश्वर के मुँह को ताला मत मारो। अपना मनमर्जी कर कर परमेश्वर के कामों को ताला मत मारो।
Praise you Jesus, Holy God, तेरी महिमा करते हैं, तेरी आराधना करते हैं परमेश्वर। हालेलुया। परमेश्वर धीरज हमें सिखाइए, धीरज हमें सिखाइए, धीरज के साथ जीवन काटने के लिए हमें सिखाइए। तुरंत उनकी धीरजता को देखकर यीशु मसीह की आवाज, यीशु मसीह की आवाज, यीशु मसीह के शब्द मुंह से निकलते ही वो लोग उस शब्द के हिसाब से, उस निशानी के हिसाब से जाल डालना शुरू किए। क्या हुआ? हेलो, क्या हुआ? जाल भर भर गया, जाल फटा नहीं, जाल भर गया। आज कलीसिया को जरूरी वही चीज है। क्या? In your, in your patience try to listen to God. तेरी धीरजता में परमेश्वर की आवाज, परमेश्वर की गुदगुदाहट, परमेश्वर के वचन सुन। तेरा नाटक देखने के लिए परमेश्वर नहीं चाहते। Hello, praise you Jesus, thank you Lord. इसलिए आज सुबह के समय एक और बार मैं याद दिलाने की कोशिश करता हूं, कलीसिया का योगदान का नाम क्या है? संत, पवित्र लोग, परमेश्वर के सर्विस के लिए अलग किया गया है, परमेश्वर के निकट पवित्र करने के लिए परमेश्वर अलग कर दिए हैं। इसलिए मैं बोलने की म-, आज की जो वचन मैंने बोला उसका जो इंपॉर्टेंट बात बोलकर मैं आज बंद करना चाहता हूं। अगर पवित्र लोगों की मौत भी हो जाती है तो भी परमेश्वर उनको हाथ छोड़ते नहीं, उनको पुनरुत्थान करवाते हैं वाले परमेश्वर हैं बोलकर मैंने बोला। दूसरी वाले अनुभव में मैंने बोला स-, जो पवित्र लोग हैं उनके विरुद्ध में बहुत प्रकार की सताव आएगी, सब प्रकार की ईविल उनके विरुद्ध में होगी, लोग उनको बहुत घिनौनी तरीके से उनको क्या करें, सताव से लेके जाएंगे, मारेंगे, पीटेंगे, फैमिली को सेपरेट करवा देंगे। मगर डरने की बात नहीं, जो हमारा परमेश्वर है, जो कलीसिया की जो मुख्य है, जो स-, कलीसिया की जो सर है, वो हमें हाथ नहीं छोड़ेगा, जड़ से मजबूत बनकर पकड़ रखेगा। और जो सताव लाया है उन लोगों के बीच में से लोग चुन चुन कर एक एक को परमेश्वर पकड़ेगा। ऐसे पौलुस को परमेश्वर ने पकड़ा, उसके द्वारा 14 पत्रिकाएं परमेश्वर लिखवा दिया। क्यों? कलीसिया की पेशेंस, कलीसिया की परमेश्वर के ऊपर भरोसा, कलीसिया सताव सहने के लिए तैयार बने, प्रस्तुत रहे।
और तीसरी वाली अनुभव में मैंने बोला, हमारा पुरानी जिंदगी हमारा गवाही बनना चाहिए, वो है पवित्र लोगों का निशानी। Don't forget your past. किसको छुपा के रखेगा? परमेश्वर को या कलीसिया को? एक अच्छा भविष्यवाणी बोलने वाला परमेश्वर का दास आ जाने से चाहिए, तेरा भविष्य पूरा बोल देगा, तेरी बीती जिंदगी पूरा खुल्लम खुल्ला ओपन अप कर देगा। ऐसे भविष्यवाणी बोलने वाले सेवक लोग हैं। Hello, praise you Lord. तेरी आज की जो परिस्थिति, तेरी बीते कल के जीवन के परिवर्तन के द्वारा, इसीलिए तेरे बीते कल को गवाही के हिसाब से बदल, राजाओं के सामने पेश कर, लोगों के सामने बोल, ये मेरा गवाही है। इसलिए पौलुस कहता था कि पापियों के लिस्ट में मैं नंबर वन हूं। हेलो, परमेश्वर के लिए मैं कैदी हूं। हेलो, क्या गवाही है। देखो, मैं यीशु मसीह के लिए इतना थप्पड़ खाया, मैं यीशु मसीह के लिए अपना पीठ दिया, मैं अपने यीशु मसीह के लिए मैंने क्या कोड़े खाए, नाव तोड़ दिया गया, क्या गवाही है देखो। और आखिरी में मैंने बोला, धीरज रखो, धीरज के साथ पवित्र लोग, कलीसिया के सदस्य, वेट करना चाहिए, मैच्योर, हेल्दी और विश्वास में बढ़ोतरी पाना जरूरी है, अनिवार्य है, it's a requirement. आइए हम अपना आंखें बंद करते हैं, परमेश्वर के सानिध्य में समर्पण करते हैं, प्रार्थना करते हैं। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज सुबह के समय तेरी वचनों के हिसाब से कलीसिया के बारे में हमने सीखा। कलीसिया के सदस्यों के नाम पवित्र लोग, भक्त, सेंट्स कहा गया है, जो परमेश्वर के उद्देश्य के लिए अलग करके रखा गया है, जो परमेश्वर के मकसद के लिए परमेश्वर उनको चुन कर रखे हैं, उनके हिसाब से हम अपने जीवन को परमेश्वर पेशेंस के साथ, धीरज के साथ रखने के लिए, सताव को परमेश्वर सहने की, सताव के साथ जीवन को चलवाने के लिए, अपनी पुरानी जिंदगी को परमेश्वर एक गवाही के हिसाब से पेश करने के लिए हमें तैयार करिए बोलकर प्रार्थना करते हैं परमेश्वर। परमेश्वर ऐसा एक पवित्र झुंड बनकर हमें रहने के लिए सहायता दीजिए। आज जो वचने परमेश्वर हमने डिस्कस किया है, जो हमने सुना है, वो सब कुछ हमारे जीवन में संभव होने के लिए सहायता दीजिए। आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सौंपते हैं, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। हालेलुया।